एथिकायम अरू आरमे अरू पनी गवार गवारती घरवित्र पसे एवटारे बन्यू आमा जेठर मायले छोर काँ छोड़ आ डर ले थर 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 थी काम दाई तर दर दर इरू दाई और अनि बर बरी आशु खशाल दे आमाले गुणासे माँ छ बन्ने जवाप दिनू बयो ए छेगी मिंगाची मोह अर्थाथ यहाँ जो त्योर नाम कियो मैल दायले बनी डराउंदे बननु बयो नागी मिंग राम इला अर्थाथ मिरो नाम राम वाचुर एती नवन दे अर्कोले थपियो त्यम्यव आमिसंग जानू पर चानी आर्मी ले मैल दायले लियारे गया तेन मेल गोजरे का आल थियो जोषको बारे मा बनी सकनू थिये न ओफिसर ले आर्मी आप मा एती जाना और उती जाना केटी लियाँनु बनेर चापलु मूसिला अर्यों थि लियाँने यस बारे माँ जासुचियारूपने पोक्त बनी शक्या का थि उन्हेरको आग्र पू नाम लेखे र इए वा ती ती नाम ठेगाना र उमेर का केटियो राउधेशन भणे र आर्मी क्याप मा पठाउँ थे एदी आर्मी क्याप पन ना आये तेही नाम रठेगाना का आधर मा इने इने र तीने तीने का गहरमा गयर रक्त पिपासुले जान्दो गर थे मैलारू आर्मी क्याप मा पनी धर थे ना नाओ ता पनी पहर थे ना उने रूतिहां एसे पनी असुरक्षि थी उसे पनी असुरक्षि पर्खायरे आमीले सुने को गटना कुनै कालपनी कटना वही ना यह बास्तावी गटनाओ नेपाली समाज मा पुटानी सरणा थी भन्ने वित्तेके छुटे नजर देरीन छा अज अलपाग्यान केचा बने पुटानी सरणा थी अरू नेपाल मा सरण लिना आये र उचित मौका पाये र पसी मी मुलूबर मागा र श्थापित भाये तेती मात्राई स्वोचाउं छा तेरा बास्ताविकता त्यों बन्दा कोईयों टाडा चा परा रहे को छा शुका सोयल में बाचेगा नेपाली भासियारू कस्तो दर्त र दुख सहेर आफू जनमेको ठाउं आफू उर्केको परिवेश र सम्पुर्ण कुर्यारू छोडे र भागनू पर्यों कसरी लखेट अन्याय में परे ती सम्पुर्ण गटनार को भास्ताविक था भुटानी स्वर्णार्थी अवा प्रस्तोतन देशा मेरो न्वारन को नाम इंद्र बादूर भायपनी चलन चलती को नाम रणवादूर रणवादूर अथिकारी पिता परख बादूर र माता चंद्र माया अधिकारी को कोख बाटाव। म एक तीस साल माग नौ गते काईर छोर करूप मा भुटान को दागना जिल्ला दोराना ब्लग मामे थांगाउं मा जन्मिये। आमरो रातो मातोरे लित्पोद गरी का ठुल्टूला दुई तले घर र पाली थी। गरवित्र योटा र बाहिर औरको गरी दुई योटा जाता थी। बाहिर को जातो चीमे के अरुले प्रवयक गर थे। पाली को एक छेवबा बांचा कोठा र औरको पट्टी टीकी थी। पछाडी पटी गणा बादने तबेला थी। औरी पड़ी केरा को पोट। चीमी, कुविंडो, टुकुरके र फर्षिको जालजूल थी। अरु पछाडी दावरा राकने खोल मा थी। तेसला पछी गोरुबादने गवाली बनाया का थी। ठुलो आगन, आगनको तलती र पट्टी, चित्राको चानो भायको बाखराको खोर थी। घर मा थी अरु तिन वटा गवाली, गोट, कटेरा कटेरी र याक्सा थी। बास का डाडाबाटा, चिलाउनिको निदाल, र खरले छायको ठुलो घर को दोईला मा थी गर नमर 29, र ठाम नमर 21, ठुलो अक्छेर ले लिखिये को थी। परी-परी जंगले जंगल भायकोले, सबे कुराको सर्चुविदा का साथे, अत्यन्त रमणिये बाता वरन पने थी। मलाई जोलके घाम, रस्थानी बेला का घाम को द्रिश्य ने, सबे बंदा मन मोहक लाग थी। घरवाट चारे तीर अरियाली देखिन थी। इंद्रेनी का रंग हेर दे, गामचाय मा लुका मारी खेलना खुब है रमाई लो लाग थी। रातमाट हट हट हजुन्र चमकी रहेका, खरबों खरब तारा हरको अलवकीक त्रिश्य बने उस्ते रमाई लो लाग। हमेर जम्मा नौ भाई हुन्तियों वला शूर मा जन्मे का ती दुई जुम्लिया दाजोरू बाची दिये का बय। अभाग्यबस भाचिनन। साथ पाई मद्देपन अंतरे भाई को छ बर्ष को उमेर मा मृत्ति भाई को थियो। दिदी भाईनी चार जाना थी। सबेवंदा आखिरी मा जन्मे कुप भाईनी 59 बने 5 दिदी भाईनी भाईनी थी। दुरिवाग्यबस पाचिनन। जन्मादे मृत्त भाईन। आमी दस्साना तो भगवान का क्रिपाली भाईले सम्मा भाचे का छौं। अंतर्य भाई भीरामी पर्णवंदा अगिलो दिन आगर में उटा भंगेरो आयको छिय। भाईले त्यों भंगेरो समायरेले रायो। ए छिन पाचि भंगेरो मर्यो। तेस पाचित भाई सिक्ष्थ भीरामी कर्यो। सुर्मा रगत मासी जरो देखियो। और पाची तेसे ले लगयो। भाई खस्ता आमरू और काईला कागा को गोट गवरी चोक मा थियो। काईला कागा वियाहने घर जान वाएको थियो। माँ गोट माँ 201 ले बसेगो थिय। तो भाई खसेग असुब खबर माला काईला कागाले सुनाओ देऊनुन थिय। वुने आर दोईबर नटार भने जेऊने कुडा मानों दोईबरले ने टार न साकेनन। जे नहुनी थियो तेही भयो। घर मा रुआबासी छायो। सोक को को होलो मच्छियो। गाउले हरु भेला भयर भाईलाई गाट लगे। मलामे फर्कर आया पसी भाईले के सुरुब लिये चा बनी पत्ता लगाउन। बटु कामा खरानी राखे। बोलीपल्ट ब्याहने अरदा चरागे पाईला थियो। पक्का भाईले चरागो सुरुब लिये चा बन्दै। दिदी दाजोरु गानगुन गड़ना लागे। अंतरे बाईसांगे बिर्यामी परिको जनतरे पनी मृत्तिको छियो मापकुगेर फर्कियो। तरा नराम्ररी बर्स दिन समक्कुझीयो। दवे पानी धामी जाकरी मठ मंदिर बागल आधी गर्दा कसो कसो उभी नत थाल्यो। तरा असो स्टको पछाडी आयो। छाती उठियो रवू आजिवन अपांगवायो। पसाने चंदा गाईले पकायको तातो खोले माँ परेर पुरे शरीर ने पिल सियेको थिवरी। अईले पनी पूरी रंत कता गती दाग समेरो। दुई साता जती आमाली कसेले न देखाई करको टार्ण मा राखनो भायको थिवरी। कैले काकाली गोशी गर्ण दवाईले राइदीनो भायको थिवरी। अर्गो एक चोटी खेतको अगलो कानला बाटा जर्यर रंडै मरेको थिवरी। गाउंगर को जीवन अत्तिनत कस्टकर बड़ो जोखिम पूर्णा उन्थियो। चाना उदागो सब ही कुरा मेरो इस महरण मा छाइनन। सात बर्च अईका केह कुरा अरु मात्रा याद छान। एक दुई बंदै गाई वसी गन्न न जानेको गाई फरकाउनला जादा हुआली गाईले लखेटेको अहले समा जलजल तिया आदाउंच। बागी अरु समझना अरुमा तित्ति छाइनन। अनुमाने दुशे जत्ति मात्र बिद्दार थेले पड़ने पाउंगाउंप्राइमेरी स्कूल को छान। रातोच यादर को थियो। स्कूल देखी तलतीरको हस्टेल रा मास्तीरको टीचर क्वाटर वने स्यतोच यादर रे छायका उन थियो। स्कूल का अफिस साइट जम्मा दस बड़ा कोठा थियो। तो इस्कूल मा पहिला 6 समा मात्र पड़ाई उन थियो। तेसपचे 4 समा मात्र उन थालियो। जुरी गाउं, देवराली, डाणा गाउं, इमीरे, त्वागारे, जावाटा एड़ा पनी छर लंगा देखेनी तो इस्कूल अथिन्त सुन्दर लाग थियो। तो इस्कूल मा मा दस बर्चा कुँँदा, सन 845 मा बर्ना भायको थियो। छेवए माई स्कूल मा धापनी, माले ठूलो भायर मात्र पण जाने मोका पायको थियो। तिवन्दा आगी, दाजु दिद्यारू मद्दे, माल लाएले मात्र मोका पाउन हो भायको थियो। जंड़े ठूलो भाय बने र प्रद्यापकले माला फरकाई जियो। तरह भागे बस अन्तिम्मा नाम दरता भायो। माई स्कूल जानारा आउना थाले पाची और रिस्क करेको अनुबब येवा मनुपृति मेले गरना थाले। साइल दाए रा साइल दीदिले पण्डे ठूलो रहर गरनू भायको थियो। तरह दुर्भागे बस बिलामा लेक पड़ गरने सुनोलो अवसर पायनान। तसर्त उन्योरे पण्डन अपायका कारण अरुको रिष्टा गरनू ठीके पनी थिवलालस्तो लाग थियो। करको सब एक काम भ्यायरे स्कूल जानू पड़ थियो। स्कूल पुक्ता डिलो भई सक्के कों थियो। तिछेकले आरुका काड़ा सरीकाल लाउरा बेतले रहत पुक्तो पीड़ थियो। जीवहरी नियल्धाम रा चोट्टे चोटों थियो। पड़ायमा एवडा अक्षर मातर गलती हुना गयमा मर्ने गरी पिटाय खानू कर थियो। स्कूल मा पढ़न सजीरू कहा थियो। करापनी पढ़ने समय पन हुदेने थियो। नमर्तेलले उन्थियो। मेरो पड़ाय सुरु सुरु मा राम्रे थियो। कच्या तीन सम्मा पईलो दोस्रों हुदे आए। नदीजा प्रकाशन गरें तीन स्कूल मा आमा जानू भय। आमालाई पईलो दोस्रों भयको पनी था उन्थियो। प्रथम दुतियों निको नाम पछाडी आउधोराय चा। सुरु मा मलाय पनी किये थार। नाम नायर तीन चक पर थें। सायद गपाल पस्नित, नंद चवान, पुस्पा थापा, यान भट राए। लोग पवडेल, रत्न सुब्भा, आधी मित्रलाई पनी शुरु मा तीसते लाग थे उला। तरह अंतेमा पुरशकार साइध नाम आउधोराय चा। एता समय बिट्टे गयो, उता मेरो पड़ाय अली खचके देगवाय को थियो। कच्छा चार मा पड़ा पड़ेशन उन्नेसे नब्य मा दचिन भुटान का स्कूल बंधवाय। तरह पच्छी मों गोठ बसें। पच्छी तरह तेही स्कूल पनी अज्यात समवले जाय दिये। प्राक्रतिक सुन्दर ताले हरा वारत्यों सांत तथा एकांत को भुटानी गामबेशी मां। मजन मेरो बामे सरदाई किसरने दए किसरने दए नाना पापा चीची बन दए। टुकु टुकु हेड़ने उर्केने क्रम्मा भोग तिर्खा दुखदर्द फिर मरका पिड़ा चिन्ता सोक्षूर्ता आलाप बिलाप सम्योग भियो बिचोड आदी थिये नहीं थिये। उनतेस्ताकुरा जसका बने उने ने बय तर कती बने वास्ता गरी देन थिय। ति धुम्दाम ठूला बन्जंगल मा डर लागता हाथी बाग भालू उमुडार बन्कु गुर्जस्ता बने जन्तुको बिग बिगी थिय। परन्तु कट्टिबनी डर त्रास नमानी गाई मैसी चराऊ दे बन्जंगल गुम्दै चाड़ी कुंजरा मज्जसंग रमाईन थिय। खोला नाला खोलसा जरना तरदै इडे रहदा समय बिदेको पत्तम उदेन थिय। ती भन्जेंग चावतारी तेवरालीका आसपास मा चलेका सिरसिरे हावारे आहा सुर्गी आनंद को अनुभुति दिन्थिय। दसे तियार जस्ता महान चाड़ारूमा ओदी रमाईलों उन्थिय। दसे मा रमाउदे टिका लगाउन र तियार मा देउसी वयलों खेलना जादा भिने प्रकार को आनंद उन्थिय। साथ ए 15 असार को रोपाई मा असार बाका मा नाजदे औरके प्रकार को छुट्टे अनुभुति उन्थिय। बॉपाई माहली रो पारेको गीत गाउनमा ओड़ बाजी चल थियो हली ले भास को चोयो मकई को खोयो पाट को बरियो सुषेली हाल दे एसोल्य खान दे मेला मा बरियो यह ती भनिना सकताई रोपारेले असारे मास बेशीको बास असीना बरार चुपु माँ चुपु ताना हे रोप्ता पसीना तरार बनियाल थे और बाउसेले तेही माथी थप्ते पहिशी भई गाईकीन दुन्थेर आमाँ भई मकीन रुन्थेर गाउंगरती र उने सुभा कार्ये बिवाब बर्तबंदर धार्मिक अनुस्थान हरुमा ज्यादा जने खुशी को सीमा रहा दे न थियू बाबा आमाले साने देखी अतिउतम सेवा भाब सम्मान सत्कार जस्ता कार्ये गर्ण शिकान हुआ को थियू मेला पाद और्म पर्म र धर्म कर्म जस्ता काम हरुता साने देखी गरेगे उन थेँ उन तो ते सपनी बाले काल मा जिये देखी तहीं रमाईलो अनी जताय रियो उते गमाईलो उने ने भयो त्योक निरजन जंगल में आय हुई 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 र साइके शुषुई कड़ा रुक्का हैुंगा आयो रा पात बजाऊँ दै शुसरी आल दै ख्याल ठटा रा हास खेल गर दै इडिन्थियो तो सांत एकांत को रमणी इस्थान मा लुकामारी खेल्ला सदा सर्वदा कली लुमन अतिन्त आनन्दित र प्रफुलीत उन्थियो दिनों रनवन घंफीर गरे र आँसी खुशी रम प्रकार का खेलने अनी खेलावने साधन अरू कानर धनु गुलेली मट्यांग्रा गेटीस आधी हर बकत मीटा समझना का ताजा कोसेली का रूपमा हिज्वाज मेरा नजर मा आमने सामने देखा परी रहां छन कांस दावरा गोचा घारा लिना बंजंगल जानदा ठेड़ू बाधर रे कती लखेट ने गर थियो तो साध्दे थिये न बननना लाई एक दिन गोट मा सायल दायलाई खाजा सामल पूराण जानदा स्वयो बाधर ले तेची खोला देखी छालाग अंको सिरान समल्याई प पनी डर्नमानी खाले खुट्टे र नंगे बर्चों वेडियो अरवखत डाठ पुसुना बारुला जुका किर्ना उपियां उडुस मचर आदिले मरनेगरी टोकेर तलचर्री खून निकाल थि इसते काणार गोशेटा श्यसका शिनका रस्षीरू कट्टू साले घोचर उस काम नगरी जीवन चल देने थियो हंशिया खुर्पा कुटक कोदालो खुकुरी कर्दा जस्ता अतियार लियर मेलापार चाने पर थियो डोको थुन्चे र बोरामा मरने गरी भारी बोकेर कहिली उकाली चर्णू तकहिली ओराली चर्णू पर थियो सुन्ताला अलिची बोकेर हप्तों सम्माल लागने बजार चर्णू पर थियो नून्तेल कपड़ा लगायत का आवसेक्स सामान बोकेर घर आउने पर थियो एस्ते उस्ते यो वात्यो र स्वजिलों गारों सानाठूलों सबे कीसम को काम गरनों पर थियो नुतर कहां स्वजिलें माम रद्दाम मिल थियो रहा दुर्गम गाउं को सांगोरों बाटम मां गरों भारी बोकेर एहडदा एहड़ दै गलर लखतारान पर थियो और ले डाकर मां तोक्मा लगाउं दै टोपीले पसीना पूछेर खुई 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 गरेर सुसकर आल्दा मला पने तेसे गरों उजने लाग थियो पर बोटे गाउं देखी धान बोकेर डाणा काड़ा पुरावन पर थियो तल अमेले देखी धान पर आल बोकेर माती डाणा उकालों चण्णू पर थियो गागरामा पानी डोकामा दावरा र कांस तीन रातमा कोईयों पटा बोख नहीं पर थियो कईले के बोकेर काहां पुरावन पर ने कईले काम पर टा के लियर आवन पर ने बाद देता थियो सानो बने र छूट र धर पानी अवस्ता थिना काट पाथ ठांग रा छेवला पनी बोखने पर थियो बालेका में एधी कठींद्र जोकिंपूर्ण काम गरदा बनी दुखा बाएको अनुवब एवाम अनुवदी कहिले बाए ना बदाचित सुखा को किन्चित पने अनुमान गरण ना पाये को ला ती लाख्म दुखा का तीखा कांडार ले गोचे ना गरों भारी ले थीचे ना बोख्तिर खार जाड़ गर मिले मारे ना हाप्ताउं लामोर अफ्टेरों बाटा मां गरों भारी वोकर यात्रा गरदा तिसले गला आए ना कि इसरी ने दुखाई दुखा भाहता पने आजा आजा भोली भोली बन देए एसे उसे उसे कि सुरावस्ता भीटे को पत्तेई भाए ना बर्सों बर्सा आशी आशी साचे को गुलिये सपना आरू न फुलाओने और नाची नाची मिठा ररंगिन भीपना न फुलाओने यो दुनिया मा सायदे कोई न होलान संबब भाय समस सबका सब खुशी रानन्द संगा रम दै रमाली बरन चाहान थे और येसाई वित्र यत्रत्र सर्वत्र मन का कलपना डुलाओने कोईले हास्तेई कोईले रूदे कोईले नाच्तेई कोईले खेल्ले रमाओने जीवने आपन गरना रूचाहूँ छन हामी पनी रम दै आपने मात्र भूहिमा यूगों सम्मा बासन चाहान थेऊं पगवान को क्रिपाले दुग सुखागरे रजसो तस्व बांचे के थेऊं बाबामा को काकमा न्यानो माया ममतारिश नियका साथमा आपने घरपाली को आगन मा पर अवर सरसापट अईचो पंचो सरस्वयोग मा जीवन रमाय को नाले अपुग अभाब कान बब तित्ति भायना प्रशस्त खेट परी लहला दान का बाला बारी मां मके पाखा वरी डाले गांस का बोट बिरुआ अनि खोल्षा खोल्षीबा बर्बगए चारु थे औरी परी सिताम में हिमाल राताम में गुराशे पाखा अरियर डाडा पारीलो फार पवित्र नदी अनि नील्वाकास को बिचत्र ताहेरेरा कोईली कू अगाउलारा सायद तो सुनदर प्रकृतिक और स्वाधन गरेरा कोईली ना अगाउलान जतियरी पनि कोईली नसकीने प्रकृतिको अनुपम बंदार मा नरमाउने प्राणी बिरले उलान। बारे मास मन्द मन्द गतिमा सरर चलने सीतल हावाले सबेको मन फरफराउंदो। इसते परपूर संदरेको काक मत चरे र पेट परने गोट परी गाईवाईशी। खोर भरी बेडा वाखरा, कुखरा, आस, परेवा, तवलामा गोडा गोडी, ग्वाली मा तुले माले हल गोरूंथे। आमरा गर का आसपास मार रहेका खोलमा, कटेरा बरी, पराल खोचलवा, दावरा, डुकुटी बरी धान, भकारी बरी कोदो, बार्दली, व्यासी इर थांगरा बरी मकै का चुत्ता आउंथे। बने पाली बरी, नंगट, मकै, आलू, क्याकरा, फर्ची, रेस्कु सुन्थे। खोल्चा-खोल्ची र पाखाती र भने बीवी न फल्फूल का बोट बीरु आरू उर्खेंदे थी। खर बारी मा खर, छर्ची मेक मा एक और काको भर छादे थी। एस्ते मैं आस्ते एक हल्लाई, आमरो दयनेक जीवन कारे प्रफुल्ल संगा उर्कें देगायो। बरुता माता पिताले संकटका अनेक गाडा, सिश्न पानी, आगो और आरुकेके समाधे भाय पनी, तेताई रमोधे नुन्थे। एक रात मा साइन लाए, भाहिनी रा भाहियरू, और को सब एक काम दनना सके रा, बेलका को खाना खाए, अगेना उरा परा गफ गरते बसे का थियों, ठुल्लाई रे मैलाई छुट्टी सके का थि, जेठी मैली रे साइन ली दी दे रा आफना घर मा गई सके का थि, कान्सी भाहिनी जनतरे रा कांचवाई साहने थि, शायललाई रा मपनी गोटना सूतना जाने लाये का थियों, भाबामा रा भाहिवनी सूतने तरखर मा थि, तर कस्तो बिढम बना, अगी बाहिरे बाट आर्मी ले गर केरी सके छन, एक जाना आर्मी गुरुका दलोगारी, राइफ नेपाली बासी को गाउबस्ती मा उठिवास करना अत्यावसेक अतियार सहित आये को त्यो आर्मी को जत्थाले, ये ताउता तला माथी एर गहर मा भाय जदी सपे हाय मिलाई राम्रसंग नियाल दे थियो, माथी गहर को ट्नार मा चड़े रा डुकुटी का द्धान, पकार को दो, मांद्र को फापर, थुन्चे रा डाला को तोरी विरोल दै और छर दै बंदे थियो, आपा यहां कसला लुगाया को छ अरु छरा छरी खई, डर्रेर थार थारी कामते बाबाले बन्नु बायो, कसला लुगाया को छई ने डासो, एतिकमा डासोले फेरी बनु अरु चर चरी खईता, रावाले मलीन अनुवार करूना पूर्णा आवाज मा आपना गवार मा छन भन्नु बायो, एतिकमा अरु आरी मेरु पनी गवार गवार ती घर वित्र पसे एवटारे बन्यो, आमा जेठर माईले चो र काँ छ, डर लेर थार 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 ती काम दै तर दर अनि बर्बरी आशु खचाल दे आमाले, गवार से मा छ बनने जवाव तीनु बायो, एतिकमा मलाई, तुरूंते माईलाले ले राईजा बने र पठायो, मा तुरूंते उसले बने बमजीम कामगरां बीवास भायो, मा फटा-फट गवार से गवार सुतेगो माचला बलाहर आमने साथ-साथ रिसले आकरशेतों दे उसले बने नासूस, छेगी मिंगाची मो, और थाथ यहा ही जो, तुरू नाम क्यो, माईललाले ले बने डराउंदे बनने भायो, ना गी मिंग रामिला अर्भा अर थाथ मिरो नाम राम मुजुर। ये ती नवंदे अरकोले थप्यो त्यम्याव आमिसंग जानू पर्षानी आर्मी ले मायल दाला लियारे गए सब्सके तयों कहत्या प्रीण में देकी शुल्मा लट्टे को काले पने थियो उन्यपाली भासिका साथ है गाउ को मांसे वह कोले त्यपाली अपकी दपकी गरे पने कुटपीट में लट्टे को काले schedule to the Green आर्मी भाय पनी सरकार ले पून बोलार आर्मी को माथे लो पद देगा थी उसले पनी अस्ति अग्यात सम्म वाली गोसी बदार छेऊ आमा कुटपीट गरे रा मर्यो भने रा बाटमबनी लड़ाई देगा थी आयली वो दुनिया संग देसके बदलाली दे थियो उसले बाव बाला बनियो तीमें मेरो बावा समान को मांचियाओ तीमेला अईलियम में एस्तो उस्तो केई गर दीना नडराओ टुकसंगा बसा बोली छोर आयपोग छा एस्वो बंदै मायललाला लेर गाय गो थियो ते राथ डाडागाँ गुमेरो गुरांसियो दे फर्कनता ठुल लायला समयत पकड़ाओ गरेर लागे छा एसरी एके परिवार का दुई दाजो भाई लाई एके राथ समातेर लागेओ एसरी भुटान आर मिले दुनियाला समाँ दे स्वताँ दे अंत ता फ़साँ दे ग उता छोरी जेलेको जने गये गुजरेका आल थियो जसको बारें मा बनी सकन थिए न मनन पर एका मांचे का छोरी भुआरि लागिणी रोजहाने लागें मुलने लागे। नेपाली भाचिको गर गर्मा गयर फालाना तिलाना आज तिम्रो पालो परेको छ आर्मी क्यांप मा बेलुका जसरी पनी जानू पंदै दुस्ट गडा स्वर मा कड़किन थे नाम लेखेर इई वाथी ति नाम ठेगाना रा उमेरका केटे रोधे शन भणे रार्मी क्यांप मा पठाऊ थे अर्मी क्यांपा नाय और त acceptable का आधार्मा इने इने डर्तिन यतिन इने का गार्मा गयर रक्त पिता सुले जान्दो गर्ते मैलारू आर्मी क्यांप माउधा पनी धर थिये न नाउधा पनी पहर थिये न उन्हेरू तेहां एसे पनी असुरक्षित थिये उसे पनी असुरक्षित नारी जाती कालाई कस्तो दुर्वागे पूर्णा को जिन्दगी रक्त पिपासुहर को छेडिक संतुष्टी का निमितस सर्वांग सुम्पीनु परने उन्हेरको बिवस्ता थियो अप्राधिका कारन अस्तित्तु अस्मिता रा इज्जत सुम्पी दे सुर्वत साधन बनिद परने उन्हेरको बात देता थियो ती मैनब रुपी गोमन सर्पको फड़ाले जजसलाइच होए पनी तौचेट जीवन समापता उन्थियो ते कस्तो खालको बिढम मना दुर्वागे रभी साहब थियो नेपाली जाती विशसला लक्षेद गरी किना विवेद पूर्ण एती ठूलो अपराद जुन जुन नगर्णू परने कुरा थियो सजनी गले तेही तेही कुरा गर्थे जे जे नहोस बंदै इस्टोर संग प्रात्ना गर्थियों मानों उही उही कुरा उधे जान थे जो इजद लूट नाउन बंथियों तीने तीने आयर शर्वस्ट लूटे र जान थे नेपाली भासी अरुका विरुद्ध केने गर्ण गराउन बागे थियो रहव ती राचे सरले संपुर्ण कुरा गरी सके का थे गर्ण गराउन मर्न मराउन कीपने बागे ने राखे का थिये नन तेस्तो घातक अमाने वेव विवार गर्ने मानाव का रूपा स्वेम दानव ने उपसित भाय का थे उनिये निमुख कह आमा थे गर्ण को थियो बरबरता पूर्ण हर्कत मो बिर्शण कोषती परंतु बिर्शण सकते न थे Also a त्यों अमिट छाप बने रबसे को थियु। न वू बिर्शा न सक्थिय। न वूनी बिर्शा न सक्थिन। तेस्वेला कूर्दा, लचार पचार पार्दा, ठोक्दा, वा गल्चर दा लागे कर्दा, खत, निल्डाम, शरीर वरी, सदा का लागी रहने वाला थिय। शरीर अंगा बंगा र थिलो थिलो भायर थला परे को थिय। जीवन जीवन र वेवार धान बहुते कठीन परे को थिय। साथे भाग्या पवीशेने लथालिंगा अनि बताबंगा मुदे गई रहे को थिय। परखायरे आमिले सुने को गटना, कुनै कालपनिक गटना वहीना, यह बास्तावी गटना आओ इसको अन्य भागरू आमि निरंतर लेराय राखने छाओं, तर दिन जेल आफनो भूटानी साथे अरगाई, यह कथा पठाय दिन वहला, रसाथ है, यह कथा सुनेर, के मनन गरन वायो, त्योपनी लेकन वहला